आपकी परेशानी का हल है मेरे पास। सर में बहुत ज़्यादा DANDRUFF है, गर्मियाँ हों सर्दियाँ हों, हर टाइम आपके DANDRUFF रहते हैं और DANDRUFF की वजह से बाल बहुत ज़्यादा ग्रीसी ऑयली सी रहते हैं। और अभी तो गर्मियाँ चल रही हैं जिसकी वजह से आपको काफ़ी उलझन होने लगती होगी आपकी DANDRUFF की वजह से। तो वो करना क्या है, ऐसा क्या करें कि DANDRUFF मिनटों में सिर्फ एक अटैम्प्ट में ग़ायब हो सकती है सारी की सारी। तो आपने क्या करना है, किस तरह यूज़ करनी है, कब तक यूज़ करना है, वो मैं आपको आज की वीडियो में बताऊंगी। सबसे पहले आपने क्या करना है, आपके बाल जो है ना वो एक दफ़ा वॉश हो, मतलब बहुत ज़्यादा गंदे वाले बालों में आपने इसको नहीं लगाना, ठीक है। ऐसे कि ना आप गर्मी से आए हैं, आपके बाल बहुत चिपचिपे हो रहे हैं, गंदे हो रहे हो, गंदे बालों में आपने लगा लिया, नहीं, आपने साफ़ तकरीबन साफ़ बालों में लगाना है। जैसे कि आपने कल शैम्पू किया था, परसों शैम्पू किया था, तो इस तरह नॉर्मल साफ़ बालों में। उसके बाद करना क्या है, सबसे पहले आपने लेनी है प्याज। प्याज को आपने काट लेना है, उसको फिर आपने डालना है जूसर ब्लेंडर में। प्याज का नाम सुन के आप सब में से कुछ लोगों ने सोचा होगा अरे यार प्याज लगाने से ना बालों में बड़ी खुजली सी होती है, उलझन होती है। तो ये जो खुजली है ना ये सल्फ़र की वजह से हो रही है और यही खुजली की वजह से आपकी सारी DANDRUFF हटेगी, क्योंकि DANDRUFF जो है ना वो एक हमारे सर के अंदर एक बैक्टीरिया होता है एक, जो कि ना अपना वेस्ट मटेरियल निकालता है हमारे स्कैल्प के ऊपर, और वो हमारे स्कैल्प के ऊपर जम जाता है और उसकी वजह से हमारी हेयर ग्रोथ रुक जाती है, हमारे बाल झड़ने लगते हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम होती है। तो उसको हटाने के लिए उस बैक्टीरिया को आपको कोई ऐसी चीज़, कोई उससे ज़्यादा पावरफुल चीज़ यूज़ करनी होगी जो उसको हटा सके। कुछ प्याज बहुत ज़्यादा मतलब जिससे आपके आंसू बहुत ज़्यादा आते हैं तो वो बहुत ज़्यादा मतलब इस तरह की होती है जिससे आपके सर में जलन सी मचे, कुछ में नहीं होता, तो वो आप देख लीजिएगा। बाकी सेकंड इंग्रेडिएंट आपने इसके अंदर हरा धनिया डालना है। हरा धनिया जो है ना वो आपकी हेयर ग्रोथ में बहुत अच्छा होता है। अच्छा, हेयर ग्रोथ से मुझे एक बात याद आई, मैंने जो ये मिक्सचर बनाया था ना वो इतना बनाया था कि मैं अपने पूरे स्कैल्प में लगा सकूँ, लेकिन जो इसके रिज़ल्ट आए मेरे स्कैल्प से ऊपर और दो स्कैल्प से दो तीन इंच ऊपर तक बाल इतने सॉफ्ट हो गए, इतनी ज़्यादा शाइनी और सॉफ्ट। मैंने कहा अरे यार ये मैं पूरे बालों में लगा ली थी, इतना अच्छा इसका रिज़ल्ट आया है। DANDRUFF तो एक मिनट में ही एक ही बार में इसकी गायब हो गई, लेकिन इसने बालों पे भी इतना अच्छा इफेक्ट दिया तो मैं तो सब अब अगली बार पूरे बालों पे लगाऊंगी। तो आप ना एक ही बार में ज़्यादा बना लिएगा, मैंने मिक्सचर कम बनाया था इतना कि मेरे स्कैल्प में लग जाए। अच्छा, आपने क्या करा, हरा धनिया लिया। अच्छा, प्याज की कितनी क्वांटिटी लेनी है वो मैं बता देती हूँ। आपने जैसे कि आधा कप प्याज ली तो फोर टेबल स्पून आपने हरा धनिया लिया और एक आपने लीमू लेना और लीमू आपने इसमें निचोड़ देना है। लीमू भी आपने ज़रूर डालना है, ये नहीं सोचें कि आपको इचिंग वगैरह आएगी, खुजली होगी, नहीं होगी आपको, ठीक है। फिर आपने क्या डालना है, इसको ब्लेंड करने के लिए सरसों का तेल, को, कोकोनट ऑयल नहीं डालना, कोई और सा ऑयल नहीं डालना, सरसों का तेल ही डालिएगा, ज़्यादा बेस्ट रहेगा। पर अगर सरसों का तेल सूट नहीं करता, कोकोनट ऑयल ज़्यादा सूट करता है, तो फिर आपकी चॉइस है। लेकिन मैंने सर, मुझे सरसों का तेल कुछ ज़्यादा अच्छा सूट नहीं करता, लेकिन मैंने सरसों का तेल डाला और मुझे काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिले।
अच्छा, बस आपने इसको ब्लेंड करा और ये आपका मिक्सचर रेडी है। अब आपने इसको अप्लाई कैसे करना है, आपने क्या करना है, अपने बाल लेना है, बालों की मांग खोलते जाएं, इस तरह का पुराना ब्रश लें, अपने एक एक मांग के अंदर पेस्ट लगाएं और ब्रश से रगड़ें। आपको दर्द नहीं होगा, आपको छुभेगा नहीं, ठीक है। बहुत ही आपको लाइट फील होगा, बिल्कुल लाइट फील। कोशिश कीजिएगा एक बड़े की हेल्प लें, क्योंकि मैं तो ये करती रहती हूँ, इस तरह की सारी चीज़ें अप्लाई करती रहती हूँ बालों पर, तो मुझे तो आदत है कि किस तरह लगाना है, मेरे हाथों में भी दर्द ना हो। तो आप क्या करें कि एक बड़े की हेल्प लेना आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगा, मैस नहीं फैलेगा और ना काफ़ी तरीके से काम हो जाएगा। आपने इसको लगाया, एक एक जगह अच्छी तरह आपने रब करा। रब करने के बाद दो घंटे के लिए आप अपने बालों में छोड़ दें। उसके बाद आप इसको शैम्पू से वॉश करें। शैम्पू को पानी में डाइल्यूट करके वॉश करिएगा, ज़्यादा बेस्ट रहता है। और उसके बाद आप अपने बालों का रिज़ल्ट देखिएगा, आपके बालों की जितनी भी DANDRUFF है सब हट जाएगी, आपके बालों में इतनी अच्छी शाइन आएगी, सारी ग्रीसीनेस हट जाएगी, जितना ऑयल आ रहा था स्कैल्प पर सब रिमूव हो जाएगा। ये मैं वापस बनाऊंगी अपनी मामा के लिए, उनकी भी बहुत DANDRUFF हो रही है, अपने अप्लाई करा, बहुत अच्छे रिजल्ट मिले। आप लोग को भी बता रही हूँ, अप्लाई करें, रिजल्ट मेरे साथ शेयर करना ना भूलिएगा कमेंट सेक्शन में। Hope you like my video. आज के लिए इतना ही, बाय बाय।